Everyone, good morning and welcome back to my channel. तो जी ये जो वीडियो है ये सैटरडे की मॉर्निंग का वीडियो है। तो सुबह जो है मैंने आलू बॉईल कर दिए थे क्योंकि आज जो है नाश्ते में बनने वाले हैं आलू के पराठे। तो अब जैसे जैसे सर्दियाँ आती है ना तो पराठे कुछ ज़्यादा ही बनने शुरू हो जाते हैं क्योंकि हमारे पास ऑप्शन इतने सारे होते हैं ना। तो फ़िलहाल तो आज आलू के ही मैं पराठे बना रही हूँ क्योंकि सब्ज़ी वगैरह कुछ भी लेकर आए नहीं थे। मतलब सैटरडे को मंडी लगती है तो शाम को जो है सब्ज़ी लेने जाएंगे। तो ये होता है कि फ़िलहाल घर में जो भी चीज़ें हों उससे काम चला लो। तो मैंने आलू जो है बॉईल कर दिए हैं, साथ ही साथ जो है मैंने एक बड़ा सा जो प्याज है उसको भी चॉप कर दिया है। तो मतलब आलू और प्याज के पराठे बनेंगे और इसमें मैं कट करूँगी खूब सारा हरा धनिया। तो अभी क्या होता है ना, सर्दियों में हरे धनिए के बिना जो है खाना अधूरा रहता है। आप जो भी चीज़ बना रहे हो ना उसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दीजिए और खाने का टेस्ट ही बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने खूब सारा हरा धनिया भी इसमें कट कर दिया है। और उसके बाद जो है मैं इसमें जो मसाले होते हैं ना वो मिक्स करूँगी, जो नॉर्मल मसाले होते हैं। और बस फिर जो है गर्मा गर्म तैयार होंगे आलू के पराठे। और आलू के पराठों का जो मज़ा आता है ना, वैसे मुझे तो घी के साथ आता है, मतलब देसी घी होता है ना उसके साथ मुझे बहुत बढ़िया लगता है। मैं वेदांश के लिए थोड़े से आलू निकालना भूल गई थी तो मैंने साइड से उसके लिए थोड़े से आलू भी निकाल दिए हैं क्योंकि वो प्याज वाले पराठे नहीं खाता है। तो इधर जो है मैंने अभी पराठे बनाने शुरू कर दिए हैं और बच्चे और बच्चों के पापा सब लोग जो है डाइनिंग टेबल पर बैठ गए हैं। पराठों का इंतज़ार हो रहा है क्योंकि पराठे जो है ना वो गर्मा गर्म ही अच्छे लगते हैं। पता है क्या हुआ कि दो दिन से मैं सोच रही थी कि मेरे कान में थोड़ा बहुत दर्द है तो चल जाएगा, मतलब ठीक हो जाएगा अपने आप, लेकिन सैटरडे मेरे कान में इतना ज़्यादा दर्द हो गया था कि मेरे फेस के ना एक साइड ना कान की तरफ स्वेलिंग आ गई थी। उसके बाद जो है मुझे डॉक्टर से दवाई लेनी ही पड़ी। तो मेरे कान के अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया था, तो फिर मैं डॉक्टर की जो है मेडिसिन लेकर आई, मेडिसिन वगैरह मैं खा रही हूँ। तो वो जो कान की मेडिसिन होती है वो इतनी ज़्यादा हैवी होती है ना, तो जैसे मैंने नाश्ता वगैरह किया और मैंने जैसे ही मेडिसिन खाई उसके बाद जो मुझे नींद आई है ना, मतलब थोड़ा सा ना वो ज़्यादा एम जी की हो जाती है, तो उसके बाद क्या होता है थोड़ा थोड़ा सा प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। तो मुझे तो ऐसा लग रहा था जैसे मेरा बीपी भी थोड़ा सा लो हो रहा है और मुझे ना नींद आनी शुरू हो गई थी। और मैं जो है दवाई खाने के बाद जो सोई हूँ तो उसके बाद मैं फिर जो है ना सीधा मतलब तीन से चार बजे के करीब मैं उठी थी। तो इतनी ज़्यादा नींद आ रही थी उन दवाइयों को खा के। और मेरे साथ एक प्रॉब्लम ये भी है कि मैं ना बहुत ज़्यादा दवाइयाँ नहीं खा सकती हूँ, मतलब मुझसे खाई ही नहीं जाती है दवाई ना। मैं हमेशा बोलती हूँ मैं ना एक बार को सिरप पी लूँगी, लेकिन जो वो टैबलेट्स होती है ना वो मुझसे निगली ही नहीं जाती है। बड़ी मुश्किल में मैंने किसी तरीके से करके जो है दवाइयाँ खाई हैं।
तो इधर नाश्ता वगैरह कर लिया था और नाश्ते के बाद वही अपना जो काम होता है किचन विचन क्लीनिंग का, तो मैं वो कर रही हूँ। आज मिल्क बास्केट से ना मैंने ये जो माइक्रो फाइबर क्लोथ्स होते हैं ना वो मंगवाए थे किचन के लिए। तो मतलब ये चार आए थे, तो मैंने एक निकाल लिया है जिससे मैं गैस वगैरह क्लीन कर रही हूँ। और ये इतने बढ़िया हैं, इतने बढ़िया है कि बस पूछिए ही मत। मैं कब से वेट कर रही थी, ये ना स्टॉक आउट था। तो ये माइक्रोफाइबर के जो होते हैं ना, ये इनसे सफाई बहुत बढ़िया होती है, चाहे किचन की सफाई ले लीजिए, चाहे फिर आप ये जो कांच वगैरह होते हैं ना ड्रेसिंग टेबल का या फिर डाइनिंग टेबल के कांच, या फिर आपका जो भी किचन का जैसे ये कबर्ड्स वगैरह होते हैं, ये क्लीन कर सकते हैं। तो ये मुझे इतने ज़्यादा पसंद आए, थोड़े से कॉस्टली तो थे ये, मतलब इतने ज़्यादा भी नहीं थे, I think two hundred and कुछ के मुझे ये पड़े हैं, चार है, लेकिन वाकई वर्थ है। और इनसे जो सफाई मैं करने लगी ना, मुझे इतना मज़ा आ रहा था ना इनसे सफाई करने में, मतलब हल्का सा कॉलिन डाला और दाग धब्बे ऐसे दूर हो जा रहे थे ना। होता क्या है कि जब हम नॉर्मली कपड़ों से किचन क्लीन करते हैं ना, तो दाग धब्बे से छूटते हैं, मतलब आपने देखा होगा कि जब आप किसी नॉर्मल कपड़े से किचन क्लीन करोगे तो एक निशान सा भी छूटता है, लेकिन ये जो माइक्रो फाइबर वाले क्लोथ्स होते हैं ना, इनसे बिल्कुल भी निशान नहीं छूटता है। तो मैं तो आपको भी बोलूँगी कि अगर कहीं आपको मिलते हैं, ज़रूरी नहीं है मिल्क बास्केट से ही मंगाने, अगर आपको कहीं से भी ये वाले क्लोथ्स मिलते हैं किचन के लिए तो आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा, बहुत बढ़िया है। बाकी आप देख सकते हैं मैंने एक जो कपड़ा था वो तो निकाल लिया है अपना किचन काउंटर टॉप क्लीन करने के लिए, और एक कपड़ा मैं रख दूँगी अलग से, ये जो मेरा फ्रिज वगैरह होता है और साथ ही साथ ये डाइनिंग टेबल और जो भी कांच का आइटम मेरा होता है उसको साफ़ करने के लिए, तो इसको मैं अलग रख दूँगी। और साथ ही जो गीले बर्तन होते हैं ना, वो भी इनसे इतने अच्छे से जो है क्लीन हो रहे थे ना, मतलब बहुत बढ़िया लगा मुझे तो। तो मैं सोच रही हूँ कि मैं एक पेयर और ऑर्डर कराऊंगी, मतलब जो चार का सेट होता है ना वो भी। तो ये शाम का टाइम है, यहाँ पर मैंने आपको बताया कि मैं सो गई थी, उसके बाद मैं उठी और ये कपड़े वगैरह जो है अंदर लेकर आई हूँ। और साथ ही साथ एक लॉट मैंने लगाया था सोने से पहले, जो कि धुल चुका है, तो बस उनको भी कपड़ों को मैं डाल दूँगी। और आज मुझे और भी काफ़ी सारे काम करने हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इसी वाले रूम में सोई हुई थी, तो थोड़ा सा मैसी है ये। और मैंने आपको बोला था जब मैं हरिद्वार जा रही थी कि मुझे ना बेड क्लीन करने हैं अंदर से, मैंने ना ये बेड क्लीन नहीं किए थे, तो मुझे ना इनकी एक अलग सी टेंशन हो रही थी। मतलब होता है ना आपके दिमाग में चलता है कि नहीं यार अभी ना वहाँ पर धूल है बहुत सारी, तो मुझे भी यही लगा था कि मैं कब इसको क्लीन करूँगी। तो फाइनली आज मैंने हिम्मत करके जो है मैंने कहा नहीं आज मैं इनको क्लीन करके ही रहूँगी, चाहे कुछ भी हो जाए। तो बस इधर जो है सबसे पहले ये जो गद्दा है ना, थोड़ा सा ये भारी है, तो इसको मैंने हटा दिया है और बेड खोल के अभी दिखाऊंगी मैं आपको कितनी ज़्यादा धूल थी। और ये उसी टाइम की धूल है जब हमारे घर का रिनोवेशन हो रहा था ना, उसी टाइम की ये धूल मिट्टी है। तो सबसे पहले सारी चीज़ें ना यहाँ से निकाल देती हूँ। देखिए कितनी मतलब मोटी मोटी परत ऊपर थी ये गद्दों में ना, तो ये गद्दे मैंने थोड़ी देर के लिए बाहर धूप में डाल दिए थे।
और जैसे ही मैंने बेड के नीचे कपड़ा उठाया, वो देखिए जो कॉर्नर में दिख रहा है ना आपको, वो पूरी मिट्टी है और नीचे भी पूरी मिट्टी ही मिट्टी हो गई थी। तो होता है ना एक किरकिराहट सी होती है, मतलब लोगों को नहीं पता है, किसी को नहीं पता है आपके घर में क्या है, लेकिन आपको तो पता है कि आपके घर में बहुत सारी धूल हो रही है। तो ये चीज़ करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गई थी मेरे लिए। और ये पूरा ही बेड ना, इस वाले बेड पे की हालत थोड़ा सा ज़्यादा ख़राब हुई थी, क्योंकि इसी के ऊपर चढ़ चढ़ के जो है उन लोगों ने काम किया था। और इस बेड की भी मैंने मास्किंग करवा दी थी, लेकिन उस टाइम पे क्या हुआ था कि मास्किंग कराने का कोई फ़ायदा हुआ ही नहीं, क्योंकि वो लोग इसी पे चढ़ के काम कर रहे थे। तो मैंने पहले जो है बेड के अंदर पूरा झाड़ू लगाया अच्छे से, उसके बाद मैंने गीले कपड़े से इसको पोंछ दिया है, क्योंकि गीले कपड़े से क्या होता है ना, धूल जो है ना वो निकल के आ जाती है। उतनी झाड़ू से भी साफ़ नहीं होगी जितना आपका जो गीला कपड़ा आप मारोगे तो साफ़ हो जाती है। साथ ही साथ वंशिका भी आ गई है देखिए मेरे साथ हेल्प कराने के लिए। तो बस यहाँ पर अच्छे से बेड मैंने क्लीन कर लिया है और जब बेड क्लीन हुआ ना तब जाके मुझे तसल्ली हुई कि चलिए फाइनली मेरा ये एक जो साइड है वो क्लीन हो गई है। उसके बाद मैंने यहाँ पर मेरी पुरानी चादर रखी हुई थी जो कि यूज़ में अब मैं नहीं ले रही थी, तो बस उसको मैंने बिछा दिया है। और अब ये जितने भी गद्दे हैं, ब्लैंकेट्स वगैरह हैं, सारे के सारे जो है मैं बेड में डाल दूँगी, क्योंकि अब मुझे जो बड़े वाले ब्लैंकेट है ना वो निकालने हैं। ये छोटे-छोटे ब्लैंकेट से काम नहीं चल रहा है। मतलब हम लोग क्या करते हैं ना, फ़ैन भी चलाते हैं और साथ में ब्लैंकेट्स भी लेते हैं, तो फिर ये पतले ब्लैंकेट्स में ठंड लगती है। तो बस इसको जो है मैंने एक साइड तो कर दिया है साफ़ सुथरा, अब बारी आती है दूसरी साइड की। तो इधर भी वही हाल था जो उस तरफ हाल था ना, तो इधर तो मेरे कपड़े रखे हुए थे, बट एक चीज़ यहाँ पर सही थी कि मैंने ना पिछले साल ये रजाई जो है ना ड्राई क्लीन करा के रखी हुई थी, तो इसके ऊपर ना मतलब कवर चढ़ा हुआ था, तो फिर ज़्यादा मतलब रजाई में तो खैर कुछ हुआ ही नहीं, जो भी था थोड़ा बहुत बेड के अंदर ही था, और बाकी जो कपड़ों की धूल थी वो मैंने अच्छे से क्लीन कर दी है। तो यहाँ पर देखिए इस तरफ भी मैंने जो है अच्छे से सारा झाड़ू वगैरह लगा लिया है और सब चीज़ पोंछ के उसके बाद मैंने यहाँ पर जो है ना जो मेरी यूज़ में नहीं थी बेडशीट वो बिछा दी है, और फिर इनके ऊपर जो है मैं कपड़े रखना शुरू करूँगी। तो यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें हो चुकी है। और जब आप अपने कोई पेंडिंग काम निपटा लेते हो तो इतनी ज़्यादा तसल्ली हो जाती है ना, मतलब एक जो दिमाग से टेंशन होती है ना वो हट जाती है। तो हालाँकि अभी मेरा दूसरा बेड भी है क्लीन करने के लिए, बट उसमें इतनी रेत वगैरह नहीं है, इसमें कुछ ज़्यादा ही थी, तो इसीलिए मुझे ये वाली चीज़ करनी पहले ज़्यादा ज़रूरी थी। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने सारे कपड़े जो है वो फोल्ड कर लिए हैं, बाकी के जो कपड़े मेरे यूज़ के नहीं है ना वो जो बैग्स होते हैं ना उसमें मैंने डाल दिए। तो देखिए ये वाला बेड हो चुका है क्लीन। अब क्लीन करने के बाद मैंने इस कमरे को साफ़ कर दिया था, झाड़ू लगाया, फिर दोबारा पोछा भी लगाना पड़ गया था क्योंकि काफ़ी ज़्यादा धूल हो गई थी। और एक ये पतली सी रजाई थी जो कि मैंने बच्चों के लिए निकाली है, क्योंकि बच्चे ही बोल रहे थे कि मम्मा हमें अभी ब्लैंकेट्स में ठंड लगती है तो ये पतली वाली रजाई हमें दे दो। तो ये मतलब नॉर्मल रजाई है, बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। जो मौसम चल रहा है, जिस मौसम में ना ज़्यादा गर्मी होती है ना बहुत ज़्यादा ठंड होती है, मतलब फ़ैन भी चलाने की ज़रूरत पड़ती है, तो उसके लिए ये ठीक है रजाई।
उसके बाद ये बेडशीट को मैं यहाँ पर फ़ोल्ड कर रही हूँ, ये भी मैंने वॉश किया था। और साथ ही साथ जो है ना, यहाँ पर देखिए आज मुझे एक काम और निपटाना था और वो था ये बास्केट क्लीन करने का। बहुत दिन हो गए मतलब एक डेढ़ महीना से ऊपर हो गया मैंने इसको क्लीन नहीं करा था। ये बैल्कनी में ऐसी ही रखी हुई थी, मतलब ना मेरे ना दिमाग से ही निकल गया इसको क्लीन करना। तो आज मुझे याद आया कि नहीं, इसको भी मुझे क्लीन करना है। और देखिए यहाँ पर ना मतलब आलू वगैरह भी रखे हुए थे, मैं भूल गई थी। मैं क्या कर रही थी कि दोबारा से सब्ज़ी ऑर्डर कराती थी और मुझे ये नहीं पता था कि मेरे पास सब्ज़ी रखी हुई भी है अभी, क्योंकि ये बिल्कुल बाहर मैंने रखी हुई थी ना बास्केट, इस वजह से। तो बस अभी मैं छाँट रही हूँ जो जो सब्ज़ी ठीक है, जो लहसुन प्याज आलू इसमें रखे हुए थे वो मैंने जो है निकाल लिए हैं। उसके बाद ये बास्केट को जो है ना मैं अलग-अलग कर रही हूँ, क्योंकि ये ये बास्केट इसीलिए मुझे अच्छी लगती है। एक तो ये इसको फिर खुद से जो है ना आप जोड़ लो और साइड में रख दो, और ये ना धुलने में भी बहुत ईजी होती है। ऐसे ही इस बास्केट को क्लीन करो ना, ये इतने अच्छे से साफ़ हो जाती है, ऐसा लगता है बिल्कुल न्यू बास्केट ली होगी। तो ये मैंने ना लोकल शॉप से ली थी और ये मुझे ना करीब शायद 400 की कुछ पड़ी थी, मुझे याद भी नहीं है, थोड़ा सा टाइम हो गया है। तो लेकिन ये था कि 400 की तो पड़ी है, लेकिन ये है कि अच्छी बास्केट है, देख सकते हैं आप एकदम चमक गई है धोने के बाद। और इस समय वंशिका के पापा गए हुए थे सब्जी लेने के लिए, तो बस मैंने फटाफट से बास्केट वगैरह भी धो दी है, क्योंकि अब जो सब्जी आएंगी वो धुली हुई बास्केट में मैं रखूँगी। और साथ ही साथ मेरे पे ना दो बास्केट और भी थी, जिसमें कि एक में तो मैं पानी की बॉटल्स रखती हूँ, एक बास्केट में ना मैं कुछ भी मतलब सब्ज़ी वगैरह रख लेती हूँ, जो भी मुझे जिस टाइम पे लगता है कि हाँ ये बास्केट की ज़रूरत है तो उसमें मैं रख लेती हूँ। अच्छा, जिस कपड़े की मैं बात कर रही थी, मैंने एक और निकाला है। देखिए ये बर्तन साफ़ करने के लिए मैंने निकाला है और इसे इतने अच्छे से देखिए सारी चीज़ें क्लीन हो, हो रही है ना। क्या होता है ना, ये जो माइक्रोफाइबर के क्लोथ्स होते हैं ना, ये पानी को सोख लेते हैं, तो एकदम से जो है ना आपकी कोई भी चीज़ होगी जहाँ पर काफ़ी सारा पानी गिरा हुआ होगा ना, एकदम से सूख जाएगा, पता ही नहीं चलेगा। इसी तरीके के जो पोछा होता है ना, मतलब जो फर्श पे पोछा लगता है वो भी आता है, वो थोड़ा सा बड़ा होता है, मेरे पास वो भी है, लेकिन किचन के लिए ये मुझे सबसे बेस्ट लगा। तो देखिए यहाँ पर बास्केट मैंने जो है अरेंज कर दी है। उसके बाद ये वाली बास्केट है जो इसमें मैं रखूँगी घर से आई हुई अरबी, जिसे कि पिंडालू बोलते हैं। और हाँ, आप लोगों के कमेंट्स आए थे इसे कचालू बोलते हैं, बट ये कचालू नहीं होता है, कचालू कुछ और होता है। मैं बताऊँ आपको ये क्या होता है कि अभी जब बरसात का टाइम आता है ना, इनके पत्तों के ऊपर वो बेसन लगा के उसके पकौड़े से बनाते हैं, तो ये वही होता है जिनके पत्तों पे बेसन लगा के पकौड़े बनते हैं और फिर जड़ों पे अरबियाँ निकलती है। तो अब आपको पता लग जाएगा इसको क्या बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने वो सारी चीज़ें अरेंज कर ली है, पानी की बॉटल्स भर के रख दी हैं। उसके बाद बारी आती है ये बर्तनों को अरेंज करने की बास्केट से।
तो इससे पहले मैं क्या करती थी कि जब भी बर्तन वॉश करती थी तो थोड़ा देर उन्हें छोड़ के रखती थी कि उनका पानी अपने आप से निकल जाए, क्योंकि मेरे पास इस टाइप का कोई कपड़ा नहीं था और जो मेरे पे डस्टर रखे थे ना वो मतलब इतने अच्छे हैं नहीं, उनसे तो बस सफाई हो जाए वही बहुत बड़ी बात है। लेकिन आज ये सही था तो मैंने हाथ के हाथ जो है बर्तन वॉश किए और जल्दी से उनको पोंछ के और बस उनकी जगह पे अरेंज कर दिया। तो इस तरीके से ना मेरे काम बहुत ईजी हो गए और वही होता है कि फिर जब आपके काम ईजी होते हैं तो फिर आगे के कामों के लिए आपको जो है ना थोड़ा सा टाइम भी मिल जाता है। इधर जो है इस बीच वंशिका के पापा आ गए थे तो बस यहाँ पर मैंने सब्ज़ी वगैरह कट कर दी है और आज जो है हम लोग बनाएंगे डिनर में आलू मेथी की सब्ज़ी। तो अब जैसे मेथी वगैरह आ गई है, हरी सब्जियाँ, तो वही कह रही थी मैं, बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। और वंशिका को और उसके पापा को मैंने लगा दिया है धनिया छांटने के लिए। तो देखिए कितना सारा धनिया लेकर आ गए थे, अच्छा धनिया मिला तो लेकर आ गए। तो फिर मैंने कहा कि अब छाँटेंगे भी आप ही लोग, क्योंकि मैं नहीं छाँटने वाली हूँ, मैं पहले ही थक चुकी हूँ। तो बस यहाँ पर मैं बना रही हूँ सब्ज़ी और इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का यहीं पर एंड करती हूँ मैं। तो ये था मेरा छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and good night.